एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं अगर आप 2030 में 1000 सुनाली मुर्गी का पादन करते हैं तो आपको कितना खर चाने वाला है और आपको कितना profit होने वाला है एक हजार सुनाली मर्गियों से तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है पिछले चरपांच सालों से सुनाली मर्गी का पलन हमारे देस में बहुत तेजी से बढ़ रहा है उसका प्रमुक कराण ये है कि सुनाली मुर्गी का सुवाद लगभग देशी मुर्गी के जैसे ही होता है सुनाली मुर्गी की एक खासियत ये भी है कि इसकी इम्यूनिटी पाउर काफी स्ट्रॉंग होती है इसलिए इसमें मोटल्टी रेट भी बहुत ही कम होती है लगभग देशी मुर्गे की ही तरह तो चलिए जान लेते हैं 2023 में अगर आप एक हजार सोनाली मुर्गी पालन से सुरू करना चाहते हैं आपको खर्च कितना होने वाला है और लास्ट में आपको एक हजार सोनाली मुर्गों से प्रॉफिट कितना होगा तो सबसे पहले हमें जरूरत होगी सोनाली मुर्गियों के चूज़ों की तो सुनाली मुर्गे के चूजों की अगर बात करें तो कम से कम 25 रुपए और गर्मियों में अगर आप सुरू करने वाले हैं क्योंकि अभी मार्च का महीना चल रहा है तो हो सकता है कि मैक्सिमम आपको 32 रुपए तक सुनाली मुर्गे का एक चूजा मिल जाएगा तो इस तरह से अगर हम 1000 सुनाली मुर्गे के चूजे 32 रुपए के हिसाब से खरीते हैं तो हमें 32,000 रुपए उनके चूजों पर खर्च करने होंगे तो चूजों को लाने के बाद जो सब से जरूरी काम होता है वो होता है मुर्गे के चूजों के ब्रूडिंग करने का तो तो उस हिसाब से हमारा बूटिंग का खर्च बच जाएगा अब सवाल आता है सुनाली मुर्गी एक किलो तक का होने में कितना फीट खाती है तो अगर आप सुनाली मुर्गी को पूरी तरह से पॉल्ट्री के अंदर पा लेंगे और इनको भोजन के रूप में सिर्फ में दिखाई दे रहा है तो आप बर्सीम हरा चारा हरी सबजियां आदि खिला के कम सकम 500 ग्राम फीट अपना बचा सकते हैं तो यहां पर हम यह मान के चलते हैं कि जो हमारे फार्मर हैं पूरी तरह से इसको पॉल्ट्री के अंदर पाल रहे हैं और इनको एक केजी होने तक जिसका की कुल दाम होता है एक लाक बाइस जार और पांच सव और सभी खर्चों पे होने वाला कैलकुलेशन हमारा सीधा सीधा रहे इसलिए हम जो एक हजार मुर्गियां लाए थे उसमें मॉर्टैलिटी को एड़ नहीं करेंगे तो यहां पर दो चीज़े हमने क्लियर कर ली एक हजार चूजों का दाम कितना है और एक हजार मुर्गियां अगर हम पालते हैं तो वह कितने का फीट खाएंगी अब हम बात करते हैं जो एक और जरूरी खर्चा होता है वह होता है वैक्सिनेशन और मेडिसन का तो एक हजार मुर्गियों के पीछे हम मानके चलते हैं कि लंब सम 2,000 रुपए हमारे खर्चे होंगे जिसमें कि हमारा वैक्सिनेशन भी पूरा कंप्लीट हो जाएगा और जो हम उसको हेल्थ टॉनिक देंगे या आन्य कोई मेडिसन देंगे तो दोनों चीज़ें इसमें कवर हो जाएगी तो 2,000 रुपए हमने इसमें और एड कर दिया अब इसका एक अंतिम खर्चा है वो है पॉल्ट्री के बिजली का बिल तो यहां पे 1,000 रुपए हम पकड़ के चलते हैं कि हमारी पॉल्ट्री का जो टोटल बिल आएगा वो 1,000 रुपए का आएगा और इन सब खर्चों के बाद कुछ अन्य जरूरी खर्चे भी होते हैं जिसको की एड करना जरूरी होता है जैसे कि चूजों को लाने के टायम जो हमारा ट्रांसपोर्ट पे खर्च होता है वो खर्च और लेबर कोस्ट या अन्य खर्चों को अगर मिला दिया जाए तो 1,000 रुपए हम और इसको रख लेते हैं तो टोटल हमारा खर्च एक बार कल्कुलेशन कर लेते हैं कि अभी तक 70 दिनों के अंदर हमने अपना सुनाली मुर्गी 1 किलो करने में कितने रुपए खर्च कर दिये सबसे पहले हम 32,000 रुपए के इसके चूजे लाए थे और उसके बाद फीट के खर्च को इसमें जोड लेते हैं जो की होता है 1,22,500 उसके बाद मेडिसन और वेक्सिनेशन की खर्च के बाद करें तो 2,000 रुपए हमने उसको एड़ किया हुआ था बिजली का बिल हमने 1,000 रुपए का एड़ किया था और जो हमारा एडिसनल खर्च था ट्रांसरपोडेशन का और लेबर कोश्ट का उसका भी हम 1,000 रुपए यहां पे एड़ करके अब हम इसको टोटल कर लेते हैं तो जैसा कि आपको सामने दिखाई दे रहा है अभी तक हमने इस पे टोटल खर्च कर दिया है 1,88,500 अब बात करते हैं 1,000 सुनाली मुर्गिया अगर हमारी 1 kg की होती है और उनको हम होल सेल में बेचते हैं तो हमें दाम कितना मिलने वाला है सुनाली मुर्गिया की रेट की अगर बात करें तो पूरे भारत में अभी इसकी डिमांद सबसे ज़्यादा है फिर भी इसका रेट कम और ज़्यादा होते रहता है तो इसका रेट जब सबसे कम होता है minimum rate इसका 200 रुपया प्रती केजिय के हिसाफ से आता है और maximum rate की अगर प्रती केजिय की बात करें तो wholesale में इसका rate 280 रुपया प्रती किलो तक जा सकता है तो यहाँ पे हम एक average price पकड़ेंगे तो हम मानके चलते हैं कि आउसत दाम जो हमारा मुर्गियों का है हमको मिल सकता है 230 रुपया प्रती केजिय के हिसाफ से तो 230 रुपया प्रती केजिय जो हमने यह सोनाली का दाम रखा हुआ है ऐसे कई poultry farmer जो सोनाली मुर्गी का पादन करते हैं उनसे बात करने के बाद रखा हुआ है तो चलिए calculation करते हैं अगर 1000 सोनाली मुर्गियों को हम तैयार कर लेते हैं और 230 रुपया के हिंसाफ से बेचते हैं तो हमें total कितना मिलता है तो जैसा कि आपको सामने दिख रहा है 230 रुपया प्रतीकुल हिंसाफ से अगर हम सोनाली मुर्गियों को बेचते हैं तो हम इस जो टोटल रुपए मिलते हैं वो मिलते हैं 2,30,000 रुपए अब इस 2,30,000 रुपएं में से हमने जो टोटल खर्च किया था उसको माइनस कर देते हैं तो दोस्तों रिजल्ट आपके सामने है एक हजार मुर्गियों के पीछे 71,500 रुपए बच चुके हैं यहां पिर मैंने कोशिस किये है, जो feed का दाम है, जो poultry bird का दाम है, सब कुछ मैंने कई लोगों से बात करने के बाद भी decide किया हुआ है, लेकिन poultry feed का rate और chicks का rate कम ज़्यादा होते रहता है, तो हो सकता है, जब तक आप इस वीडियो को देखें, कुछ 19-20 हो सकता है, तो 2023 में अगर आप एक हजार सुनाले मुर्गी पालन से शुरू करना चाहते हैं अपना पोल्ट्री फार्मिंग तो आपको एक आकड़ा हो गया होगा कि आपको कितना बच्चत आपको मिल सकती है और आपकी लागत कितनी आ सकती है अगर इस वीडियो का कोई आकड़ा कम या जादा आ अगर आप हो तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कीजिए धन्यवाद